सब्सक्राइब केजिए इन्फराटेक यूट्यूब शेनल को और इस बेल आइकन को दबाईए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हेलो फ्रेंड्स इन्फराटेक यूट्यूब शेनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है तो चलिए सुरू करते हैं इस वीडियो को लेट्स गेट स्टार्टेड इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं बजाज पलसर की न्यू लॉंच के बारे में बजाज ने अपनी पलसर सीरीज की पलसर 150 न्यून बाइक इंडिया में लॉंच कर दी है इस वीडियो में हम इस बाइक के फीचर्स और प्राइस के बारे में बताएंगे बजाज आटो इंडिया ने अपनी सबसे पॉपलर बाइक पलसर 150 क्लासिक का नया वेरियंट लॉंच कर दिया है जिसमें कमपनी ने कोई खास बदलाव नहीं किया है बजाज की इस बाइक को सिर्फ नई रंग नियोन में लॉंच किया गया है नई पलसर नियोन पूरी तरह से पहले से मार्केट में मौझूद पलसर 150 क्लासिक पर बेस्ड है चेंजिस के तौप इसके कुछ पार्ट्स जैसे हेडलेम्प की साइड, वेज, साइड की पैनल, ग्रेब, रेल, 3D लोगो और एलोई वील पर नियोन रंग से हाइलाइट की गई है बजाज ओटो के मोटरसाइकल डिवीजन के प्रेसिडेंट एरिक वॉस ने कहा कि बजाज की बाइक पलसर पिछले 17 सालों से नंबर वन पर बनी हुई है हलाकि कंपनी ने बाइक में कोई टेकनोलोजी से रेलेटिट चिंजिस नहीं किये इसमें पहले की तरह ही 149 CC का एर कूल सिंगल सिलिंडर इंजन मिलेगा जो 14 BHP की पावर और 13.4 Nm का टॉक जनरेट करेगा सस्पेंशन के लिए बाइक के फ्रंट में टेलिस्कूपिक फॉक्स और इसके रियर में ट्वीन गेस चार्जड शॉक आपसॉबर दिया गया है वजाज पलसर के अगले टायर में 240 mm का डिस्क ब्रेक और पिछले टायर में 130 mm का ड्रम ब्रेक दिया गया है इस बाइक की प्राइस 64,998 रुपीज रखी गई है यह प्राइस एक्सोरूम डेली है इस बाइक का मुकाबला होंडा की CB Unicorn 150 और Hero Achieber 150 जैसी बाइक से होगा तो फिलाल इस वीडियो में इतना ही उम्मीद करते हैं आपको इस वीडियो समझ में आ गया होगा अगर फ्यूचर में आप इसी टाइप की और वीडियो दिखना चाहते हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जोड आपने सब्सक्राइब पहले से ही कर लिया है तो आपका बहुत बहुत धन्याबाद और आपको इस वीडियो अच्छा लगा तो जरूर इस वीडियो को लाइक कीजिए कमेंट कीजिए शेयर कीजिए और जो भी आप फ्यूचर में दिखना चाहते हैं वो कमेंट करके बता स करते हैं हमें इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्याबाद